कहा जाता है that if you are wearing a smile you are completely dressed. नहीं, कपड़े पहनने होते हैं, but apart from that smile is the best accessory that you can wear for yourself. Smile ना सिर्फ आपका दिन ब्राइट बनाता है बल्कि जितने लोगों से आप मिलते हैं उन सभी का दिन बहुत ही खूबसूरती से रोशन कर देता है, है कि नहीं? सो एवरीबॉडी से चीज। सूरज, सूरजमुखी, शहद, टर्मरिक, my top, क्या कॉमन है? सब येलो है और काफी खूबसूरत है। Yes और नो? लेकिन अगर कहीं ये येलो आपकी स्माइल में आ जाए तो येलो येलो डर्टी फेलो। लेकिन हम आपकी स्माइल के साथ ऐसा होने नहीं देंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बात करने के लिए आई हूं कि हमारे दांतों में वो पीलापन आता क्यों है, क्या क्या रीजन हो सकते हैं, कैसे आप अवॉइड कर सकते हैं और क्या क्या DIY remedies आप अपने लिए फॉलो कर सकते हैं to have the most wonderful of smile for yourself. Ready everybody? Let's check out. नमस्कार और स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल preity prerna पर, जहां पर हम हर दिन प्रयास करते हैं खुद को पॉलिश करने का, खुद को बेहतर बनाने का और सेल्फ लव का जो हमारा नारा है उसे सार्थक करने का। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप हमसे जरूर जुड़ना चाहेंगे ताकि आपका सेल्फ लव का गोल भी हमारे साथ पूरा हो सके और आप पूरी जर्नी को जम के एंजॉय कर सके। नीचे जो लाल रंग का बटन है आप उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए and voila, you are a beautiful part of a beautiful family. We call it Preity Prerna. आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही रिक्वेस्टेड टॉपिक पर बात करने के लिए आई हूं। मेरे पिछले लाइव सेशन में आप लोगों ने बॉम्बार्डिंग कर दी थी that I should talk about teeth whitening and here I am. मैंने बहुत इसके बारे में स्टडी किया, बहुत सारे ऑप्शंस अपने ऊपर ट्राई किए and here I am talking about क्या करना चाहिए और क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसीलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखना अत्यंत आवश्यक है। I am pretty sure आपको कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा अपने oral hygiene के लिए, कैसे ख्याल रख सकते हैं, क्या क्या चीजें अवॉइड कर सकते हैं। And I would request everybody कि prevention is much much better than curing this thing, क्योंकि एक बार पीलापन आ जाता है तो जाना बहुत मुश्किल होता है, इसीलिए पहले से ही इसको अवॉइड कीजिए। अब कैसे अवॉइड कर सकते हैं? नंबर 1, आप कैफीन का इस्तेमाल कम कीजिए और अगर करते हैं यानी कि चाय कॉफी पीते हैं, बेवरेजेस पीते हैं, तो उसके बाद माउथ रिंस प्रॉपरली करना बहुत आवश्यक है। अगर आप इस चीज का ख्याल रखते हैं, बिलीव मी, आपके दांतों में स्टेन आना और पीलापन बहुत हद तक कम हो जाएगा। नंबर 2, शुगर को रेगुलेट करना। अगर आप बहुत ज्यादा चीनी लेते हैं, बहुत ज्यादा मीठा खाते पीते हैं तो भी आपके दांतों में पीलापन आने लगता है। सूनर और लेटर होगा, जरूर होगा, इसीलिए पहले से ही रेगुलेट कर लीजिए। नंबर 3, अगर आप protein and calcium rich diet नहीं लेते हैं तो आपके शरीर में जब डेफिशिएंसी आती है तो आपके दांतों में रिफ्लेक्ट होती है। अब चाहे वो डिस्कलरेशन हो, चाहे पीलापन हो, इसीलिए आप इस चीज को भी रेगुलेट करना चाहेंगे अगर आप चाहते हैं कि इंटरनली आपकी बॉडी स्ट्रांग रहे, आपके दांत अच्छे रहे और सफेद रहे। ऑल्सो ब्रशिंग एंड फ्लॉसिंग का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आप कितने भी हैक्स देख लीजिए, कुछ भी देख लीजिए, हाइजीनिक कंडीशंस को मेंटेन रखना, प्रॉपरली रखना is very very important. इसीलिए brushing and flossing is important. दांतों के पीला दिखने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे कि उम्र के साथ साथ हमारे दांतों का जो आउटर मोस्ट एनेमल होता है जो कि बिल्कुल सफेद होता है, ये धीरे धीरे घिसने लगता है और जो दूसरी सतह दांतों की होती है जिसको डेंटाइन कहा जाता है, जो कि नेचुरली पीली होती है, उसका एक्सपोजर ज्यादा हो जाता है और दांत पीले लगने लगते हैं। दूसरा रीजन हो सकता है आप स्मोक करते हैं। इसके लिए मैं आपको बिल्कुल कुछ नहीं कहना चाहूंगी, आपको ये चीज त्याग देनी चाहिए, is what preity prerna का चैनल आपसे कहना चाहेगा। नंबर 3 is tobacco, यानी कि अगर आप गुटखे का सेवन करते हैं तो भी आपकी सेहत के लिए और आपके दांतों के लिए ये बहुत ही बुरा है, इसको बिल्कुल त्याग दीजिए। नंबर 3 could be किसी भी प्रकार का अगर आप केमिकल्स लेते हैं, यानी कि दवाइयां अपने शरीर में लेते हैं, तो कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जो कि एक रिएक्शन आपकी बॉडी में करती हैं और आपके दांतों में डिसकलरेशन होने लगता है। ना सिर्फ पीले बल्कि कई लोगों में डार्कर शेड आने लगता है, ग्रे एंड ब्लैक दांत दिखने लगते हैं। That could be a reason कि आपकी बॉडी उस पर्टिकुलर मेडिसिन के लिए कंफर्टेबल नहीं हो रही है। Another reason could be trauma. अगर आप किसी भी, जैसे कोविड हुआ है या किसी भी प्रकार के ट्रॉमा से आपकी बॉडी गुजरी है, तो ऐसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं कि आपके जो oral health है उस पर इफेक्ट पड़ता है और कई बार आपके दांतों में डिस्कलरेशन हो जाती है। ऑल्सो अगर आप दांत कीटते हैं, अगर आप दांत, कुछ लोगों को आदत होती है दांत कीटने की, चाहे वो नींद में करें चाहे वो उठे में करें, but doing that, grinding your teeth, आप अपने दांतों में छोटे छोटे क्रैक्स डाल देते हैं जिनमें डेब्रिस जमा होता है, मतलब मैल जमा होता है और अल्टीमेटली आपके दांतों को वो डिसकलर करने लगता है। तो इन सभी चीजों को आप अच्छे से समझिए और अगर ये आपका रीजन है तो इनकी डायरेक्शन में काम कीजिए ताकि ये परेशानी आपको इन the long run परेशान ना करे। अब बात करते हैं teeth whitening मेथड्स के बारे में। अगर सारे के सारे मेथड्स को हम कैटेगराइज करना चाहें तो 4 मेथड्स teeth whitening के सामने आते हैं। सबसे पहला मेथड है कॉस्मेटिक डेंटिस्ट्री ट्रीटमेंट्स, यानी कि जब आप डेंटिस्ट के पास जाते हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ कुछ केमिकल ट्रीटमेंट्स या लेजर ट्रीटमेंट्स या किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट लेते हैं जिसकी वजह से आपके दांत सफेद प्रतीत होते हैं, बेटर ऑफ हो जाते हैं, स्टेन्स हट जाते हैं। इसको हम कहते हैं कि आप डेंटिस्ट एडमिनिस्ट्रेड प्रोग्राम्स हैं ये, तो आप इनको अवेल कर सकते हैं। मैं उन लोगों को इंसिस्ट करना चाहूंगी डेंटिस्ट के पास जाने के लिए जिनके दांतों में ऑलरेडी कोई परेशानी है, मतलब सिर्फ डिस्कलरेशन के अलावा और भी परेशानी है, गम्स में इश्यू है, गम्स रिसीडिंग गम्स है, यानी कि जो गम्स है वो नीचे नीचे जाने लगते हैं, दांत ज्यादा एक्सपोज होने लगता है। ऐसी परेशानी अगर आपके मुंह में है तो मैं आपको बहुत दिल से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि प्लीज एक बार डेंटिस्ट के पास जाइए, खुद को एडुकेट कीजिए क्या क्या मेथड्स होते हैं, क्या क्या प्रॉज हैं, क्या क्या कॉन्स हैं, and then do it for yourself. जी हाँ, DIY remedies बहुत ईजी लगती हैं, बहुत कन्वीनियंट लगती हैं, लेकिन अगर सही तरीके से और सही जगह पर इंप्लीमेंट ना की जाए तो ये सिवियर भी हो सकती हैं। इसीलिए ऑलरेडी कोई परेशानी है तो please go and visit your dentist. Second methods could be जो डेंटिस्ट आपको किट देते हैं, एडुकेट करते हैं अपने पास बुला के और कहते हैं कि घर में कीजिए। आप लोगों को कुछ पेस्ट दिया जाता है, कुछ खांचे दिए जाते हैं जिनमें आप उन पेस्ट को फिल करते हैं, अपने दांतों में पहनते हैं और रात भर सोते हैं। जब सुबह उठते हैं तो उसको निकाल के when you brush your teeth properly तो आपके दांतों में it is kind of a bleach, आपका जो चेहरा है वो थोड़ा, सॉरी, आपका जो टीथ है वो हल्के हल्के ब्लीच हो जाते हैं। तो जो आपका आउटर मोस्ट एनेमल है उसको कलर कर दिया जाता है, kind of, right. Number 3, over the counter measures. देखिए, अगर आप किसी भी फार्मेसी पे जाते हैं और उनसे कहते हैं कि आपको टीथ ब्लीच चाहिए या आपको teeth whitening किट चाहिए, तो बहुत सारे किट्स अवेलेबल हैं जिनमें एक ट्यूब होती है, खांचा होता है, आप ट्यूब से वो पूरा का पूरा जो सोल्यूशन है वो उस खांचे में फिल करते हैं and you wear it in your teeth. कई बार खांचा नहीं होता है, फॉइल होती है, तो आप फॉइल में फिल करके फॉइल को दांतों में लगा लेते हैं एंड ओवरनाइट या जितनी भी देर उसमें लिखा होता है आप उतनी देर के लिए रखते हैं and then you rinse off your mouth और आपके दांत काफी सफेद हो जाते हैं। लेकिन प्लीज मेक श्योर कि आप ओवरडू किसी भी चीज को ना करें, क्योंकि इनमें ऐसे ब्लीचिंग एलिमेंट्स होते हैं जो कि आपके एनेमल को कोरोड कर सकता है अगर आप ज्यादा इस्तेमाल करें तो। इसीलिए मैं बोल रही हूँ all the college going children जो कि अभी नया नया जोश होता है अपीयरेंस को लेकर, वो ऐसे मेजर्स को ट्राई करना चाहते हैं, कर लेते हैं और फिर बाद में पछताते हैं इन the long run. इसीलिए शुरू से ही अलर्ट रहिए और इस प्रकार की कोई भी बेवकूफी ना कीजिए। Fourth and the most awaited method is your DIY remedies. मैं यहाँ आप लोगों के साथ कुछ DIY remedies share कर रही हूँ जो कि मैंने खुद ट्राई करी है and I really found them to be useful. आपको सभी ट्राई नहीं करनी है, आपको सिर्फ एक ही मेथड चूज करना है और उसको रिलीजियसली फॉलो करना है, जो मैं आप लोगों को बताती रहूंगी कैसे कैसे यूज करना है, कौन सा कितनी फ्रीक्वेंसी में आपको यूज करना है to have the best of results for yourself. इसीलिए let's start with our first DIY remedy and that is your oil pulling. देखिए, ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना कि मैं इसके ऊपर एक पूरी डिवोटेड वीडियो बना सकती हूँ कि ऑयल पुलिंग आपके जो पूरा का पूरा oral hygiene है ना, मे बी your saliva, आपका थूक, आपका टंग क्लीनिंग, आपके टीथ क्लीनिंग, आपका क्रिवेसेस, आपका गम, कोई भी परेशानी आपके मुंह में क्यों ना हो, oil pulling can do it, मतलब बहुत ही आसानी से और बहुत ही आराम से। ना सिर्फ oral hygiene बल्कि ऑयल पुलिंग ये सिद्ध किया जा चुका है कि आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स भी बाहर निकाल देता है। अब कैसे किया जाता है, देखिए आयुर्वेदा में लिखा गया है कि ऑयल पुलिंग आपको सेसमे ऑयल यानी कि तिल के तेल से, या फिर सनफ्लावर ऑयल यानी कि सूरजमुखी के जो बीज होते हैं उनके बीजों से जो तेल निकलता है, इन दो sunflower oil and sesame oil, इनसे करनी चाहिए। लेकिन ये स्वादिष्ट नहीं होते और इससे जब आप करते हैं रिंस तो बहुत ऑयली फील होता है और literally you can not rinse, बहुत डिफिकल्ट होता है, थिकर होते हैं काफी। इसीलिए क्योंकि कोकोनट ऑयल थोड़ा सा टेस्टी होता है, खुशबूदार होता है and most important of all उसमें लॉरिक एसिड होता है which is amazing to kill the bacteria in your mouth. आपके माउथ में नेचुरली एक बैक्टीरिया आ जाता है अगर आप रात को ब्रश नहीं करते तो, लिखित में ले लीजिए, अगर आप रात को ब्रश नहीं करते हैं तो सूनर और लेटर आपको ओरल की प्रॉब्लम होने ही वाली है एनीवेज। इसीलिए कोकोनट ऑयल उस बैक्टीरिया को जिसको स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया कहा जाता है, जो आपके मुंह में होता है और ये बहुत सारी परेशानियां करता है, इसीलिए लॉरिक एसिड इसको कंप्लीटली क्लीन कर देता है, किल कर देता है, आपके पूरे माउथ को क्लीन कर देता है। कैसे किया जाता है? आपको एक चम्मच नारियल का तेल लेना है, उसको अपने मुंह में अच्छे से ले लीजिए एंड स्टार्ट स्विशिंग, मतलब अच्छे से इसको जैसे गार्गल करते हैं ना, मतलब गार्गल नहीं, मतलब घुमाना है अपने मुंह में प्रॉपरली, मतलब थूक आ जाएगा, it's okay, आप थूक और तेल को मिलने दीजिए और अच्छे से स्क्विश कीजिए, अच्छे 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 से बिल्कुल हर एक कोना एंड एवरीथिंग। कहा जाता है टेक्निकली 15 मिनट्स के लिए करना चाहिए, पर 5 मिनट भी नहीं कर पाएंगे इनिशियली, 5 मिनट भी बहुत मुश्किल लगेगा, लेकिन करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, है ना, सुना जो भी है आप लोग को पता है। तो अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, पहले कम होगा, फिर थोड़ी देर के लिए थोड़ा ज्यादा होगा और ग्रेजुअली हम बिल्कुल 15 मिनट के लिए करने लगेंगे और अच्छे से स्क्विश कर करके कर करके अगर आपकी ड्रेन्स चोक होती हैं, मतलब आपकी नालियां चोक हो जाती हैं, तो तेल यहां ना डालें बल्कि पॉट में थ्रो करें, spit it out in the pot और उसके बाद फ्लश कर दें जैसा भी आप कंफर्टेबल हैं, एंड उसके बाद आप ब्रश कर लीजिए। समझ में आया? इससे क्या हुआ? इससे एक तो आपके मुंह का पूरा बैक्टीरिया मर गया, आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स बाहर आ गए, आपके सलाइवरी ग्लैंड सुबह सुबह एक्टिवेट हो गए और आपका जो पूरा का पूरा ओरल अगर कोई प्रॉब्लम है गम्स में, दांतों में, सलाइवा में, टंग में, कहीं भी, सॉल्व। DIY remedy number 2, इसके लिए आपको चाहिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड 1 से 3% ही, और आपको चाहिए बेकिंग सोडा जो कि आपको आराम से मिल जाता है, मीठा सोडा मार्केट में मिलता है, आपको बस वही लेना है। आपको 1 पार्ट, एक बहुत ही छोटा चुटकी भर के बेकिंग सोडा लेना है और जितना आपने बेकिंग सोडा लिया है इसका दुगना 2 पार्ट्स आपको लेना है hydrogen peroxide. Please make sure कि ये 1 to 3% ही हो, इससे ज्यादा नहीं। इन दोनों को आपको मिक्स करना है, टूथब्रश में लेना है और अच्छे से अपने दांतों को ब्रश करना है।
नाउ इसके बेनिफिट्स ये हैं कि आपके दांत आपको विजिबली फर्स्ट अटेम्प्ट में दिख जाएगा कि सफेद होने लगे हैं। नेगेटिव पॉइंट, कुछ लोगों को अपने गम्स के अराउंड, क्योंकि आप ब्रश कर रहे हैं तो गम्स पे भी टच हो रहा है, तो गम्स में हल्की हल्की सेंसिटिविटी महसूस हुई। इसीलिए इस मेथड को आप हफ्ते में 2 बार से ज्यादा ट्राई ना करें। ऑयल पुलिंग आप हर दिन कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन ये वाला जो मेथड है आप हफ्ते में 2 ही बार करें, ज्यादा ना करें। इसके बाद कोई भी सिवियर रेमेडी ना करें, अपने गम्स को रिलैक्स करने दीजिए। अगर सेंसिटिविटी महसूस हो रही है तो ये मेथड आपके लिए नहीं है। DIY remedy number 3, इसके लिए आपको चाहिए स्ट्रॉबेरी, आपको चाहिए पाइनएप्पल, आपको चाहिए मिल्क, चीज, ब्रोकली, आपको चाहिए बहुत ही खूबसूरत सा सैलेड, एवरी पॉसिबल थिंग that जिसमें क्रंच करना पड़े, आपके दांतों को काम करना पड़े और उनमें बहुत सारा पानी हो। जी हाँ, ये क्या रेमेडी है जी, इनको खाना है, ये रेमेडी है, ये बिल्कुल रेमेडी है। आप जब भी हम किसी चीज को रेमेडी बोलते हैं ना, इसका मतलब है उसमें डिसिप्लिन है, उसमें रेगुलरिटी है, उसको आप ब्रेक नहीं करेंगे। आप एक महीना अपने दांतों से अच्छे से क्रंच करके, च्यू करके, ये वाटर बेस्ड जो चीजें हैं ना, salad and pineapple and strawberries, इसको जरा अपने दांतों में ब्रश कर करके खाइए। जी हाँ, और फिर देखिए मैजिक। स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल, इनमें नेचुरली मैलिक एसिड होता है जो कि आपके दांतों को कंप्लीटली क्लीन कर सकता है। बहुत सारे लोग स्ट्रॉबेरी का पेस्ट बना के उससे भी ब्रश करते हैं, but I would not say that कि आप ब्रश करिए फ्रूट्स वगैरह का, लेकिन अगर आप इसको बहुत प्रॉपरली एक महीना खा लेंगे ना तो भी आपको चेंज दिखेगा। लेकिन खाने का मतलब ये नहीं है कि साथ में लगे हुए फिर कॉफी और चाय पीने में, वो सब नहीं होना चाहिए। प्रॉपर डूज का अगर आप ख्याल रखते हैं तो डोंट्स का भी ख्याल रखना है। कैफीन कंटेंट कम और सैलेड्स एंड फ्रूट्स ज्यादा। देखिए दांत ऐसे हो जाएंगे कि बार बार स्माइल करेंगे, दांत पड़ रही होगी फिर भी स्माइल कर रहे होंगे, ऐसा नहीं होगा। DIY remedy number 4, and ये है चारकोल पाउडर। देखिए अगर आपके पास चारकोल पाउडर अवेलेबल है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज आपके नियर बाय फार्मेसी में आपको चारकोल की छोटी छोटी टैबलेट्स मिल जाएंगी। इसको आप क्रश कर लीजिए, अपने टूथपेस्ट के साथ इस चारकोल को लगा लीजिए एंड अच्छे से, ये मैंने खुद प्रत्यक्ष देखा है कि चारकोल पाउडर से अगर आप कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में मंजन करते हैं अपनी उंगली से, बहुत ही खूबसूरत रिजल्ट आता है। ऑब्वियसली you look insane, क्योंकि आपका पूरा का पूरा जो टीथ सेट है वो पूरा काला हो जाता है। लेकिन जैसे आप रिंस करते हैं ना, वो सारे स्टेन्स जो आपके दांतों में है वो कंप्लीटली वॉश ऑफ हो जाते हैं और आपके दांत एकदम क्लीन हो जाते हैं।
DIY remedy number 5, इसके लिए आपको चाहिए एप्पल साइडर विनेगर। जी हाँ, एप्पल साइडर विनेगर रिंस आपके माउथ के लिए प्रिपेयर किया जाएगा। ये तो हमने बालों के लिए किया था। देखिए, एप्पल साइडर विनेगर एक्चुअल में एसिड होता है और बैक्टीरिया एंड जर्म्स एसिड में सर्वाइव नहीं कर पाते। इसीलिए अगर आप एप्पल साइडर विनेगर, मतलब 1 कप आपने पानी लिया है तो 1 चम्मच आपको एप्पल साइडर विनेगर लेना है और इससे अच्छे से स्क्विश करते रहना अपने माउथ को और you just spit it out. ये करते रहिए पूरे के पूरे कप का। वंस you do it, उसके बाद हल्का सा रिंस करके छोड़ दीजिए अपने माउथ को एंड that's it. लेकिन हफ्ते में एक बार से ज्यादा आप ये नहीं कर सकते क्योंकि ये एसिडिक होता है। कुछ लोगों का जिनका भी सेंसिटिविटी होती है दांतों में, उनको और ज्यादा महसूस हो जाएगी। इसीलिए जिनके दांतों में सेंसिटिविटी है वो इस्तेमाल ना करें। जिनके दांत बिल्कुल हेल्दी हैं लेकिन स्टेन्स हैं, वो हफ्ते में एक बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं and you can make the most out of it. तो ये थी वो सारी की सारी जानकारी जो कि आपकी oral hygiene के लिए, आपके दांतों के लिए, आपकी स्माइल के लिए बहुत आवश्यक थी। इन सभी DIY remedies के बारे में आप पढ़िए, समझिए और फिर डिसाइड कीजिए कि कौन सी वाली रेमेडी आप अपने लिए ट्राई करने वाले हैं। जब आप उस रेमेडी को ट्राई करें, बी वेरी वेरी पॉजिटिव और पूरे के पूरे सकारात्मक ऊर्जा अपने अंदर लेके और फिर ट्राई कीजिए, रिजल्ट मिलना निश्चित है। मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि आप जो भी रेमेडी ट्राई करते हैं वापस आके हमारे साथ रिजल्ट अवश्य शेयर कीजिए ताकि बाकी लोग भी आपके कॉन्फिडेंस से बहुत कुछ सीख सकें और अपने लिए इंप्लीमेंट कर सकें। आप सभी के बहुत सारे प्यार भरे मैसेजेस मुझे मिल रहे हैं, thank you so very much. और भी बहुत प्यारे प्यारे मैसेजेस के इंतजार मैं कर रही हूँ। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your skin, hair and health. तब तक के लिए लाइक करना मत भूलिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। I see you all in the next video.